Hey guys, my name is Naman and welcome back to our channel. तो ये है Realme 6i और ये Realme का फर्स्ट स्मार्टफोन है हमारे इस चैनल पे जिसको मैंने परचेस किया है Unboxing और रिव्यू पर्पस, क्योंकि मैं काफ़ी इंटरेस्टेड था इस फ़ोन को लेके, क्योंकि Realme 6 जो है वो काफ़ी अच्छा फ़ोन था और Realme 6 के बाद Realme 6i जो है ब्रांड ने निकाला है। इसको मैंने परचेस किया है फ्लिपकार्ट से और इसका प्राइस मुझे फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ पड़ा है, क्योंकि ये सिक्स जी बी रैम और sixty four G B internal storage वाला वेरिएंट है। तो आज की इस वीडियो में हम इसकी Unboxing करेंगे और मैं अपना फर्स्ट impression दूंगा। तो सबसे पहले हम इसकी Unboxing कर लेते हैं। बॉक्स ओपन करते ही आपको एक और बॉक्स मिलता है जिसमें आपको सबसे पहले सिम इजेक्टर टूल देखने को मिलेगा, वहीं पे आपको कुछ पेपर वर्क्स मिल जाएंगे। इसी के अंदर आपको टीपीयू केस भी देखने को मिल जाएगा। और मेरे हिसाब से Realme ने यहाँ पे काफ़ी अच्छा काम किया है कि इसका जो कलर है वो ट्रांसपेरेंट नहीं रखा है, थोड़ा सा ब्लैक कलर का शेड आपको मिल जाता है, क्योंकि जो ट्रांसपेरेंट होते हैं वो कुछ दिनों बाद काफ़ी येलो पड़ जाते हैं और काफ़ी बेकार दिखते हैं। तो मेरे हिसाब से बाकी ब्रांड्स को भी इस चीज़ को फॉलो करना चाहिए। उसके बाद हमें स्मार्टफोन मिल जाता है, लेकिन इसको अभी मैं साइड में रखूंगा और देख लेते हैं कि बॉक्स के अंदर और क्या क्या रखा हुआ है। तो यहाँ पे आपको वूक चार्जर मिल जाता है और ये ब्रिक जो है वो 20 वॉट का है। एक चीज मुझे बड़ी सरप्राइजिंग लगी वो ये कि भाई Realme ने बॉक्स के ऊपर 30 वॉट लिखा हुआ है और थोड़े से अगर नीचे आप पढ़ोगे तो वहां पे लिखा हुआ है कि बॉक्स के अंदर 20 वॉट का चार्जर है। तो यहाँ पे थोड़ा सा जो है गिमिक करने की कोशिश करी है, लेकिन ये फ़ोन जो है 30 वॉट को सपोर्ट करता है, तो आपको 30 वॉट का चार्जर अलग से Realme की वेबसाइट पे जाके परचेस करना पड़ेगा, लेकिन साथ में आपको 20 वॉट का ही चार्जर मिल जाता है। वहीं यहाँ पे आपको व्हाइट कलर की टाइप सी केबल मिल जाती है जिसमें आपको थोड़ा सा येलो कलर का एक्सेंट मिल जाएगा, जो वन प्लस के केबल में भी ऐसा देखने को मिलता है। तो गाइज आप फोन को बाहर निकाल लेते हैं। जब भी मैं फ़ोन की Unboxing करता हूं तो एक चीज़ सबसे पहले नोटिस करता हूं कि भाई फ़ोन का वेट कितना है। और गाइज एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूं कि इस प्राइस रेंज में जितने भी स्मार्टफोन्स मैंने टेस्ट करे हैं उन सभी का वेट मुझे एक जैसा ही लगता है और विड्थ भी एक जैसी ही लगती है। तो मैं जो है ब्रांड से ये बोलना चाहता हूं कि अब जो है टेक्नोलॉजी काफ़ी आगे बढ़ चुकी है, तो मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज में भी जो है फ़ोन्स को स्लिम होना चाहिए। वैसे ये फ़ोन इतना भी ज़्यादा भारी नहीं है, लेकिन फिर भी इसका वेट जो है थोड़ा सा कम होना चाहिए था। फ़ोन को बूट करते ही मैंने एक जो चीज़ नोटिस की वो ये कि Realme ने यहाँ पे बहुत सारी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने का ऑप्शन दिया था जब मैं बूट कर रहा था, लेकिन अच्छी चीज़ तो ये कि यहाँ पे आपको स्किप का बटन मिल जाता है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप ये सारी ऐप्स को जो है इंस्टॉल मत करना, बहुत ही आड़ी टेढ़ी एप्लीकेशन है, यहाँ पे आप डायरेक्टली जो है स्किप कर सकते हो। जैसे ही बूट करोगे तो एक और चीज़ मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप सेटिंग्स में जाना फ़ोन की, और फ़ोन की सेटिंग्स में जाके आपको जो है वहाँ पे गेट रिकमेंडेशन वाला ऑप्शन को जो है डिसेबल कर देना है। जैसे ही आप ये चीज़ करोगे तो आपके फ़ोन में जो है एडवर्टाइजमेंट वगैरह आने बंद हो जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है कि भाई Realme के स्मार्टफोन हो या Redmi के स्मार्टफोन हो, आपको एड्स वगैरह आते हैं तो आप कुछ इस तरीके से जो है बंद कर सकते हो। फोन बूट होने पर मैंने एक जो चीज सबसे पहले नोटिस की वो है भाई इसका Display. लाइक थर्टीन थाउजेंड रुपीज में आज के टाइम पे ब्रांड्स इतने अच्छे Display दे रहे हैं आपको। इसमें आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, प्लस टेन एट्टी पी का रेजोल्यूशन है, 6.5 इंच का फुल स्क्रीन Display है और उसी के साथ में ऊपर जो है आपको डॉट नॉच देखने को मिल जाता है। और इसमें जो प्रोटेक्शन है वो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की मिल जाती है। और Display की क्वालिटी मुझे बहुत ही कमाल की लगी है। मैं इस प्राइस रेंज में शिकायत बिल्कुल भी नहीं करूंगा कि भाई इसके व्यूइंग एंगल्स बेकार हैं या फिर रिफ्रेश रेट के टाइम पे प्रॉब्लम होती है, ऐसे कुछ भी प्रॉब्लम मुझे फेस नहीं हुई है। मैंने अच्छे से ट्विटर, इंस्टाग्राम वगैरह जो है इसमें यूज़ किया, काफ़ी अच्छे तरीके से स्क्रॉल वगैरह भी किया है, तो मैंने ऐसा कोई भी जो है इशू फेस नहीं किया है। उसी के साथ ये फोन एचडीआर को भी सपोर्ट करता है, तो यहाँ पे मैंने यूट्यूब पे एचडीआर वीडियोस चलाई हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से जो है काम कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। तो प्राइम वीडियोस वगैरह पे भी जो है आप आराम से इंजॉय कर सकते हो। वहीं मैं आप लोगों को सजेशन दूंगा कि आप इसको जो है 90 हर्ट्ज पे ही यूज करना। इसको वैसे आप 60 हर्ट्ज पे भी कर सकते हो, बट मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि 90 हर्ट्ज पे इसका रिस्पॉन्स टाइम काफी कमाल का है। वहीं बाकी फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो राइट साइड में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। यस, इसमें भी आपको जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर ही मिलता है पावर ऑन ऑफ के बटन में। वहीं पे लेफ्ट साइड में आपको वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन का बटन मिलता है। एक जो चीज मैंने नोटिस की वो ये कि भाई इनके जो बटन्स है वॉल्यूम रॉकर्स के, वो काफी टैक्टाइल है, लाइक प्रेस करने पे काफी अच्छा फीडबैक देते हैं। ऐसे चीप से जो है मुझे बिल्कुल भी नहीं लगे हैं, क्योंकि इस प्राइस रेंज में मैंने Redmi Note 9 Pro भी यूज किया है और Poco X2 को भी यूज किया है, लेकिन उनके बटन्स इतने रिस्पॉन्सिव मुझे नहीं लगे थे जितने मुझे Realme 6i के लग रहे हैं। और नीचे की तरफ आपको जो है 3.5 mm का ऑडियो जैक मिल जाता है, माइक मिलता है, टाइप सी का पोर्ट मिल जाता है और आपको स्पीकर्स भी जो है देखने को मिल जाते हैं। अब इसके हार्डवेयर स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो गाइस इसमें आपको MediaTek का Helio G90T processor मिल जाता है। ये जो मेरे पास है ये सिक्स जी बी वाला वेरिएंट है, लेकिन इसमें आपको फोर जी बी वेरिएंट भी मिलता है, बट इंटरनल स्टोरेज आपको सेम ही रहेगी, चाहे आप चार जी बी का खरीदो या सिक्स जी बी का, sixty four G B internal storage आपको मिल जाती है। वहीं पे four thousand three hundred M H की आपको बैटरी मिलेगी। अब अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो गाइस अभी इसको जो है यूज करते हुए मुझे डेढ़ दिन हो गया है, मैंने ऐसा कोई भी लैग वगैरह अभी तक कोई भी फेस नहीं किया है। मैंने इसमें जो है बाकी अपनी जो जितनी भी डे टू डे लाइफ वाली जो ऐप्स होती हैं वो सब डाल के रखी है, आराम से यूज कर रहा हूँ, मुझे Display में भी कोई इशू नहीं हुआ है। ट्विटर, इंस्टाग्राम और बाकी की सारी जो है ऐप्स यूज कर रहा हूँ। वहीं पे अब अगर मैं पबजी की बात करूँ तो गाइज यहाँ पे पबजी गेम भी जो है मैंने अच्छे से खेल के इसमें देख लिया है। तीन चार गेम जो है अभी मैंने खेले हैं और उसमें जो परफॉर्मेंस इस प्राइस रेंज में मिलनी चाहिए वैसी ही मिल रही है। लाइक इसमें आपको Helio G90T processor जो मिल रहा है वो आपको Redmi Note 8 Pro में भी मिल रहा था, लेकिन इसमें आप जो है पबजी लाइक 40 FPS तक आपको मिल जाता है। लेकिन इसमें GFX tool वगैरह आप यूज करोगे तो शायद आपको जो है 60 FPS तक मिल जाएगा, क्योंकि Redmi Note 8 Pro में जो है मैंने GFX tool use करके खेला था तो 60 FPS तक आराम से चला गया था और परफॉर्मेंस में भी कोई लैग नहीं हुआ था। लेकिन इसका डेडिकेटेड पबजी रिव्यू वीडियो मैं जरूर लेकर आऊंगा। और ये फोन Android 10 के साथ में आता है। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि ये मेरा पहला Realme का स्मार्टफोन होगा जो मैं रिव्यू के लिए मैंने परचेस किया है।
बट मैं पहले भी जो है रियलमी के फ़ोन यूज़ कर चुका हूँ, ऐसा नहीं है कि मैंने यूज़ ही नहीं किया है, यूज़ कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पे मुझे एक जो चीज़ पहले कमी लगती थी वो था उसका ऑपरेटिंग सिस्टम। लाइक उसमें कलर ओएस था जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। लेकिन जब से realme UI आया है गाइस, डेढ़ दिन हो चुके हैं, मुझे कोई भी इशू नहीं लगा है, काफ़ी ऑप्टिमाइज मुझे लगा है, ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है कि भाई लैग कर रहा है या कुछ। काफ़ी अच्छा जो है रिस्पॉन्स टाइम भी मुझे दिया है। उसी के साथ में जो इसमें आप काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन वगैरह भी कर सकते हो, तो सॉफ्टवेयर के मामले में मुझे ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। Realme 6i के अगर कैमरेस की बात करो तो यहाँ पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाता है। Realme 6 और Realme 6i में डिफरेंस ये है कि यहाँ पे आपको 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर मिल रहा है, जहाँ पे Realme 6 में आपको 64 मेगापिक्सल का मिल रहा था। उसके अलावा कैमरे जो है ऑलमोस्ट सेम है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर मिल जाता है, 2 मेगापिक्सल का आपको पोर्ट्रेट लेंस मिल जाता है, वहीं पे 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर मिल जाता है। अभी जो फ़ोन को यूज़ किए मुझे ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, कैमरेस को भी जो है मैंने डिटेल में जो है डेप्थ में यूज़ नहीं किया है, लेकिन अभी तक जितनी भी इमेजेस मैंने इसमें क्लिक करी है उस हिसाब से मैं ये कह सकता हूँ कि डे लाइट में जो है इस प्राइस रेंज में ये काफ़ी अच्छी इमेजेस आपको क्लिक करके देगा। डायनेमिक रेंज वगैरह भी जो है काफ़ी बढ़िया है, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। स्काई वगैरह भी मैंने फोटोज़ वगैरह क्लिक करी है। उसी के साथ में इसका जो अल्ट्रा वाइड वाला सेंसर है उसमें जो वाइड एंगल है वो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन क्वालिटी जो है उतनी अच्छी मेंटेन नहीं कर पाता। अगर आप जूम आउट करोगे तो ग्रीन वगैरह जो है इसके दिखने लगेंगे, पिक्सल जो है फटने लगेंगे। तो ये एक चीज़ है। एक जो चीज़ मुझे इस कैमरा सेंसर की वीक लग रही है वो है भाई इसका लो लाइट सेंसर। मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं आया है, इमेज की क्वालिटी भी उतनी अच्छी नहीं आ रही है, थोड़ी सी सॉफ्ट टाइप की जो है वो कर देता है। अब इसका डेप्थ में जो है कैमरा यूज़ करने वाला हूं मैं और इसका डेडिकेटेड कैमरा रिव्यू भी लेकर आऊंगा, तो गूगल कैमरा भी इसमें इंस्टॉल करूंगा और आप लोगों को बताऊंगा कि कितना क्या डिफरेंस आपको मिल जाता है। वहीं फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का जो है सेल्फी कैमरा मिल जाता है। वहीं इसमें आपको 4K recording तक का जो है ऑप्शन दे दिया गया है, लेकिन 4K में इतना कोई मतलब नहीं है, मुझे रिकॉर्डिंग इतनी पसंद नहीं आई है, थोड़ी सी ग्लिच मारती है। लेकिन इसमें जो है ten eighty P sixty F P S काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है, ऑटो फोकस भी काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है, ऐसा नहीं है कि फोकस में प्रॉब्लम दे रहा है, ऐसी कोई भी इशू नहीं हुआ है। आगे जब डेप्थ इसका रिव्यू करूंगा तो उसमें जो है ये चीज़ें और भी अच्छे तरीके से डिटेल में कवर करूंगा। और गाइज इस प्राइस रेंज में आपको पोको M2 Pro भी मिल जाता है, वो भी एक अच्छा ऑल्टरनेटिव है। उस फोन को मैंने यूज़ तो नहीं किया है, लेकिन मैं Redmi Note 9 Pro को यूज़ कर चुका हूँ, जो पूरी तरीके से सेम है Note 9 Pro की तरह। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं जो हूँ एक तरीके से कंपैरिजन वीडियो लेकर आऊँ, जो भी मेरा एक्सपीरियंस था Note 9 Pro से उसको जो है कंपेयर करूँ मैं Realme 6i के साथ में, तो अगर आप चाहते हैं ऐसा तो प्लीज़ कॉमेंट करना, मैं वीडियो लेकर जरूर आऊंगा। तो गाइस इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं। I hope आप लोगों को ये Unboxing और मेरा First impression जो है Realme 6i के ऊपर अच्छा लगा हो। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करके जाना, नीचे लाइक का बटन है गाइस, लाइक कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे काफ़ी मोटिवेट करता है और भी अच्छी वीडियोस लाने को, क्योंकि ये सारे फ़ोन जितने भी आप देख रहे हो वो मैं खुद परचेस कर रहा हूँ, कोई ब्रांड नहीं पहुँचाती है। तो मैं आप लोगों को पूरी तरीके से जेन्युइन रिव्यूज़ जो है लेकर आने की कोशिश करूँगा। तो आपका काम यही है कि बस आप वीडियो को लाइक करते जाना, ताकि आप लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे तो ये वीडियो और भी लोगों तक जो है पहुंचेगी, मेरा कंटेंट और जो है लोग देखेंगे, तो प्लीज़ लाइक करना। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो गाइस, तो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन भी दिख रहा होगा, उसको भी प्रेस कर दो, क्योंकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.